नमस्कार, आपका स्वागत है Study with JR में। आज के इस video में हम लोक प्रशासन की unit 2 का part 4 देखेंगे। Part 4 में आज हम वैज्ञानिक प्रबंध विचारधारा पढ़ेंगे। इससे पहले unit 2 के part 1, 2, 3 upload किए जा चुके हैं, जिसका link डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। आप वहां से unit 2 के part 1, 2, 3 देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं unit 2 का part 4, वैज्ञानिक प्रबंध विचारधारा। शुरू करने से पहले यदि आपने अभी तक Study with JR को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए देखते हैं। पिछले video में हमने पढ़ा था कि औपचारिक संगठन से संबंधित दृष्टिकोणों को तीन विचारधाराओं के अंतर्गत विभाजित किया गया है। कौन-कौन सी तीन विचारधाराएं हैं? नौकरशाही विचारधारा, वैज्ञानिक प्रबंध विचारधारा और प्रशासकीय प्रबंध विचारधारा। नौकरशाही विचारधारा हमने पिछले video में पढ़ लिया है। आज हम बात करेंगे वैज्ञानिक प्रबंध विचारधारा के बारे में। Unit 2 part 4, वैज्ञानिक प्रबंध विचारधारा। संगठन के औपचारिक स्वरूप के संबंध में दूसरा दृष्टिकोण वैज्ञानिक प्रबंध का है। वैज्ञानिक प्रबंध विचारधारा के जनक कौन है? अमेरिकी इंजीनियर फ्रेडरिक विंस्लो टेलर को माना जाता है। जो वैज्ञानिक प्रबंध विचारधारा है, इनके जनक जो है अमेरिकी इंजीनियर फ्रेडरिक विंस्लो, विंस्लो टेलर को माना जाता है। 20वीं सदी में विकसित यह विचारधारा मुख्यतः फ्रेडरिक टेलर की देन है, जिसके अनुसार प्रबंध सच्चा विज्ञान है जो सुनिश्चित विधियों, नियमों, सिद्धांतों पर आधारित है। वैज्ञानिक प्रबंध के अंतर्गत अनेक व्यवहारिक समस्याओं को सुलझाने के लिए संबंधित प्रश्न की पहचान, उसके बारे में विभिन्न प्रकार की सूचनाएं एकत्रित करना, भिन्न-भिन्न पहलुओं का अध्ययन करना, उनका विश्लेषण करना तथा सही मार्ग तय करना शामिल है। वैज्ञानिक प्रबंधन के अंतर्गत क्या-क्या शामिल है? जो अनेक व्यवहारिक समस्याएं होती हैं उनको सुलझाने के लिए संबंधित प्रश्न की पहचान, उसके बारे में विभिन्न प्रकार की सूचनाएं एकत्रित करना, भिन्न-भिन्न पहलुओं का अध्ययन करना और उनका विश्लेषण करना तथा सही मार्ग तय करना, ये सब इसके अंदर वैज्ञानिक प्रबंध के अंतर्गत शामिल है। प्रबंध से बात करें अगर वैज्ञानिक प्रबंधन में जो ये प्रबंध है, प्रबंध से क्या तात्पर्य है? प्रबंध से तात्पर्य उन विभिन्न सिद्धांतों से है जो सभी प्रकार के संगठनों पर समान रूप से लागू होते हैं। प्रबंध की बात करें तो प्रबंध से क्या तात्पर्य है? उन विभिन्न सिद्धांतों से है जो सभी प्रकार के जो संगठन है उन पर समान रूप से लागू होता है। अब बात करें वैज्ञानिक प्रबंधन की, तो वैज्ञानिक प्रबंध शब्द का पहली बार प्रयोग 1910 में लुई बैंड्रिज ने किया था। जो वैज्ञानिक प्रबंध शब्द है इसका पहली बार प्रयोग कब हुआ था? शब्द का प्रयोग 1910 में हुआ था। किसने किया था? लुई बैंड्रिज ने किया था। ये विचारधारा 19वीं सदी के उत्तरार्ध व 20वीं सदी के प्रारंभ में विकसित हुई। कब हुई? 19वीं सदी के तो उत्तरार्ध में और 20वीं सदी के प्रारंभ में विकसित हुई थी। वैज्ञानिक प्रबंध टेलरवाद के रूप में भी जाना जाता है। जो ये वैज्ञानिक प्रबंध है ये टेलरवाद के रूप में भी जाना जाता है। और इस विचारधारा को दूसरी औद्योगिक क्रांति कहा जाता है। ये जो वैज्ञानिक प्रबंध की विचारधारा है इसको दूसरी औद्योगिक क्रांति भी कहा जाता है। वैज्ञानिक प्रबंध विचारधारा संगठन की प्रथम व्यवस्थित विचारधारा भी है। तो देखिए जो वैज्ञानिक प्रबंध विचारधारा है इसके बारे में तीन बातें याद रखनी है। एक तो इसे क्या कहा जाता है, टेलरवाद के रूप में भी जाना जाता है। दूसरा, ये इस विचारधारा को दूसरी औद्योगिक क्रांति कहा जाता है। तीसरा ये है कि संगठन, ये जो वैज्ञानिक प्रबंध विचारधारा है संगठन की प्रथम व्यवस्थित विचारधारा है। अब बात करें पीटर ड्रकर के अनुसार, तो पीटर ड्रकर क्या कहते हैं, वैज्ञानिक प्रबंध का अर्थ कार्य का संगठित अध्ययन, कार्य का सरलतम अध्ययन, कार्य का सरलतम भागों में विश्लेषण तथा प्रत्येक भाग का श्रमिकों द्वारा निष्पादन करने हेतु व्यवस्था से है। पीटर ड्रकर क्या कह रहे हैं कि वैज्ञानिक प्रबंधन का क्या अर्थ है, वैज्ञानिक प्रबंध का अर्थ है कार्य का संगठित अध्ययन, कार्य का सरलतम अध्ययन, कार्य का सरलतम भागों में विश्लेषण तथा प्रत्येक भाग का श्रमिकों द्वारा निष्पादन करने हेतु व्यवस्था से है। अब बात करें टेलर की, तो टेलर ने अपने अध्ययन व प्रयोग अमेरिका की मिडवेल स्टील कंपनी व बेथलेहम स्टील कंपनी में किए। वह सिद्ध किया कि वैज्ञानिक प्रबंध की प्रणालियां लागू करने से श्रमिकों की कार्यकुशलता में संतोषजनक वृद्धि की जा सकती है। चलिए अब देखते हैं वैज्ञानिक प्रबंध की विशेषताएं। क्या-क्या विशेषता हैं? सबसे पहले है इसके नियोजित कार्य। तो संगठन में प्रत्येक कार्य नियोजित ढंग से किया जाता है तथा व्यवस्था भी नियोजित होती है तथा श्रमिकों को प्रेरणात्मक मजदूरी भी दी जाती है। तो नियोजित जो वैज्ञानिक प्रबंध है इसकी पहली विशेषता हो गई कि इसमें नियोजित कार्य होते हैं। जो संगठन है इसमें प्रत्येक कार्य क्या होता है, नियोजित ढंग से किया जाता है, व्यवस्था भी नियोजित होती है और श्रमिकों को प्रेरणात्मक मजदूरी भी दी जाती है। सेकंड नंबर पर बात करें वैज्ञानिक विधि। तथ्यों और सिद्धांतों में वैज्ञानिक विधियों का प्रयोग किया जाता है। इसमें क्या होता है कि तथ्य जो सिद्धांत है उनमें वैज्ञानिक विधि का प्रयोग किया जाता है। थर्ड नंबर की विशेषता की बात करें तो मानवीय विकास, यह श्रमिकों के हितों के प्रति उदार होता है तथा संगठन के अंदर मानवीय विकास को महत्वपूर्ण मानता है। तो इसके अंदर मानवीय विकास होता है। फोर्थ नंबर पे है संसाधनों का उपयोग। तो संसाधनों का समुचित सदुपयोग तथा उनका वैज्ञानिक आवंटन सुनिश्चित हो जाता है तथा अधिकार व उत्तरदायित्व निश्चित होते हैं। इसके द्वारा क्या होता है कि संसाधनों का समुचित सदुपयोग होता है और उनका वैज्ञानिक आवंटन सुनिश्चित हो जाता है तथा क्या होता है, अधिकार और उत्तरदायित्व भी निश्चित हो जाते हैं। नेक्स्ट है श्रम विभाजन व विशिष्टीकरण। तो इसमें यह भी एक गुण पाया जाता है कि श्रम विभाजन होता है और विशिष्टीकरण भी होता है। नेक्स्ट है वैज्ञानिक आधार। तो विभिन्न प्रकार की जो कार्य गतिविधियों, प्रक्रियाओं, कार्यों को वैज्ञानिक आधार पर मापकर उनका मानकीकरण स्थापित किया जा सकता है। इसके अंतर्गत क्या आएगा कि विभिन्न प्रकार की जो कार्यविधियां होती हैं, प्रक्रियाएं होती हैं, कार्यों का वैज्ञानिक आधार पर माप कर उनका मानकीकरण स्थापित किया जा सकता है।
अब बात करते हैं वैज्ञानिक प्रबंध विचारधारा तीन प्रमुख अवधारणाओं पर आधारित है। जो वैज्ञानिक प्रबंध विचारधारा है तीन प्रमुख अवधारणाओं पर आधारित है। कौन कौन सी हैं? पहले नंबर पे है वैज्ञानिक पद्धतियों को अपनाने से समस्याओं को सुलझा सुलझाया जा सकता है। तो पहली अवधारणा क्या है कि वैज्ञानिक पद्धतियों को अपनाने से क्या होता है कि समस्याओं को सुलझाया जा सकता है। दूसरे नंबर पे है यह सिद्धांत श्रमिक तथा उसके कार्य के बीच संबंध ढूंढता है तथा श्रमिक की अपेक्षा कार्य पर अधिक ध्यान देता है। दू, दूसरी अवधारणा ये है कि ये सिद्धांत क्या करता है, श्रमिक तथा उसके कार्य के बीच संबंध ढूंढता है और श्रमिक की अपेक्षा कार्य पर अधिक ध्यान देता है। थर्ड नंबर पे है ये सिद्धांत श्रमिक को आर्थिक मनुष्य मानता है। तो वैज्ञानिक प्रबंध विचारधारा ये तीन ये अवधारणा है, इन पर आधारित है। नेक्स्ट वैज्ञानिक प्रबंध के सिद्धांत। तो टेलर ने वैज्ञानिक प्रबंध के चार सिद्धांत बताए हैं। टेलर ने जो वैज्ञानिक प्रबंध के सिद्धांत हैं वो कितने बताए हैं? चार बताए हैं। पहले नंबर पे है मानव कार्य के प्रत्येक संघटक के लिए विज्ञान विकसित करना, जो पुरानी व्यवहार पद्धति की जगह लेगा। पहला सिद्धांत क्या है कि मानव कार्य के लिए संघटक के लिए विज्ञान विकसित करना, मानव कार्य के प्रत्येक संगठक के लिए विज्ञान विकसित करना जो पुरानी व्यवहार पद्धति की जगह लेगा। सेकंड है वैज्ञानिक तरीके से मजदूरों का चयन और उन्हें शिक्षित, प्रशिक्षित और विकसित करना। सेकंड क्या है सिद्धांत इसका कि वैज्ञानिक तरीके से मजदूरों का चयन करना, फिर उन्हें शिक्षित करना और प्रशिक्षित करना और विकसित करना। जबकि पहले क्या होता था कि पहले मजदूर खुद अपने काम का चयन करते थे और जहां तक हो सके खुद को प्रशिक्षित करते थे, पहले के टाइम पे ये होता था। और वैज्ञानिक तरीके से क्या होगा कि मजदूरों का चयन होगा, फिर उन्हें शिक्षित, फिर प्रशिक्षित और फिर विकसित किया जाएगा। थर्ड नंबर पे है इस लक्ष्य के लिए विकसित वैज्ञानिक सिद्धांतों के अनुसार ही काम हो रहा है, यह सुनिश्चित करने के लिए प्रबंधन मजदूरों का पूरी तरह सहयोग करे। थर्ड सिद्धांत ये है कि इस लक्ष्य के लिए विकसित वैज्ञानिक सिद्धांतों के अनुसार ही काम हो रहा है, यह सुनिश्चित करने के लिए प्रबंधन मजदूरों का पूरी तरह सहयोग करे। फोर्थ नंबर पे है प्रबंधन और मजदूरों के बीच कामों का समान बंटवारा जरूरी है। जो प्रबंधन है और मजदूर हैं उनके बीच में कामों का क्या होना चाहिए, कार्यों का समान बंटवारा होना चाहिए। प्रबंधन हर वह काम ले जिसके लिए वह पूरी तरह उपयुक्त हो। पहले सारे कामों और जिम्मेदारियों का बड़ा हिस्सा क्या होता था कि मजदूरों पर लाद दिया लाद दिया जाता था। तो इसलिए अब ये इस विचारधारा से क्या होगा कि प्रबंधन और मजदूरों के बीच कार्यों का समान बंटवारा होगा, जरूरी है, और प्रबंधन हर वह काम लेगा जिसके लिए वह पूरी तरह उपयुक्त है।
नेक्स्ट हम बात करें वैज्ञानिक प्रबंधन की तकनीकें। तो वैज्ञानिक प्रबंधन के उपरोक्त सिद्धांतों को लागू करने में वैज्ञानिक प्रबंधन की तकनीकें या फिर कह सकते हैं क्रियाविधि या पद्धतियां मदद करती हैं। तो इसको हम देख लेते हैं कौन-कौन सी वैज्ञानिक प्रबंधन की तकनीकें हैं। पहले नंबर पे है कार्यात्मक फोरमैनशिप, दूसरे नंबर पे है गति अध्ययन, तीसरे पे है समय अध्ययन, फोर्थ पे है अंतरीय पीस रेट योजना और फिफ्थ पे है अपवाद सिद्धांत। तो सबसे पहले हम देखते हैं कार्यात्मक फोरमैनशिप। टेलर ने कार्यात्मक फोरमैनशिप की अवधारणा का समर्थन किया। फोरमैनशिप, जो कार्यात्मक फोरमैनशिप अवधारणा है, इसका समर्थन किसने किया? तो टेलर ने किया। एग्जाम में इस तरीके के क्वेश्चंस भी बन सकते हैं, जिसके अंतर्गत क्या होता है, एक मजदूर आठ कार्यात्मक फोरमैनों द्वारा पर्यवेक्षित और मार्गदर्शित किया जाता है। इस धारणा के अंतर्गत क्या होता है कि जो मजदूर है वो आठ कार्यात्मक फोरमैनों द्वारा पर्यवेक्षित और मार्गदर्शित किया जाता है, यानी कि विशेष पर्यवेक्षकों द्वारा। इस तरह उन्होंने एक पर्यवेक्षक की जो व्यवस्था है उसको खारिज कर दिया। पहले क्या होता था कि एक पर्यवेक्षक की व्यवस्था होती थी तो उसी के अकॉर्डिंग मजदूर जो है काम करते थे, लेकिन इसने टेलर ने क्या करा कि कार्यात्मक फोरमैनशिप की अवधारणा दी और इसके अंतर्गत क्या बताया कि एक जो मजदूर है वो आठ कार्यात्मक फोरमैनों द्वारा पर्यवेक्षित और मार्गदर्शित किया जाएगा, यानी कि विशेष पर्यवेक्षकों द्वारा वो मार्ग निर्देशित किया जाएगा। सेकंड नंबर पे है गति अध्ययन। गति अध्ययन क्या है? यह कार्य पद्धतियों के मानकीकरण की एक तकनीक है। गति अध्ययन क्या है कि कार्य पद्धतियों के मानकीकरण की एक तकनीक है। किसी कार्य को करने की सर्वोत्तम विधि को ज्ञात करना गति अध्ययन है। किसी कार्य को करने की जो सर्वोत्तम विधि है उसको ज्ञात करना क्या कहलाता है? वो गति अध्ययन कहलाता है। इस विधि के द्वारा क्या होता है, कार्य करने पर श्रमिक जो अनावश्यक क्रियाएं करता है उनमें लगने वाले समय व श्रम को बचाया जा सकता है, जिससे कम थकान के साथ श्रमिक से अधिकतम काम कराया जा सकता है। नेक्स्ट है समय अध्ययन। एक श्रमिक के औसत दिन के कार्य का निर्धारण के लिए इस तकनीक का प्रयोग किया जाता है। समय अध्ययन का क्यों प्रयोग किया जाता है? एक श्रमिक जो है उसके औसत दिन के कार्य का निर्धारण करने के लिए इस तकनीक का प्रयोग किया जाता है। इसमें किसी निश्चित कार्य को करने में लगने वाले समय का विश्लेषण व निर्धारण किया जाता है। नेक्स्ट तकनीक है अंतरीय पीस रेट योजना। ये क्या है अंतरीय पीस रेट योजना? टेलर ने गति और समय अध्ययनों द्वारा निर्धारित मानकों के आधार पर पीस रेट द्वारा भुगतान का सुझाव दिया। जो टेलर हैं उन्होंने गति और समय अध्ययन द्वारा निर्धारित मानकों के आधार पर एक मानक निर्धारित किया है, तो निर्धारित मानकों के आधार पर पीस रेट द्वारा भुगतान का सुझाव दिया। अब ये पीस रेट क्या है?
और इसी कारण से क्या होता है कि इस भुगतान योजना को अंतरीय पीस रेट योजना कहा जाता है। तो जो टेलर ने सुझाव दिया पीस रेट द्वारा भुगतान का, तो इसीलिए क्या कहते हैं, इस भुगतान योजना को अंतरीय पीस रेट योजना कहा जाता है। इस योजना के तहत क्या होता है कि मजदूरों को मानक तक निम्न पीस रेट, मानक पर एक बड़े बोनस और मानक से ऊपर ऊंचे पीस रेट का भुगतान किया जाता है। इसमें क्या होता है, एक मानक तय कर दिया जाता है कि ये जो मजदूर का काम कर रहा है ये मानक है कि यहाँ तक आपको पहुँचना है, तो मजदूरों को वो मानक तय कर दिया जाता है। अगर वो मजदूर मानक तो उसको पहुँचना होता है, अगर वो मानक जो है निम्न पीस रेट तक करता है तो उस अगर अपने जो मानक है उससे नीचे रहता है, निम्न रहता है तो उसको कम निम्न पीस रेट मिलता है। अगर मानक पर पहुँच जाता है तो एक बड़े बोनस और मानक से ऊपर ऊंचे पीस पर रेट का भुगतान किया जाता है, ऊंचे रेट उस अकॉर्डिंग दिए जाते हैं, उस अकॉर्डिंग भुगतान किया जाता है। नेक्स्ट है अपवाद सिद्धांत। अपवाद सिद्धांत क्या है? इसके अनुसार प्रबंधन हर दिन के काम का निर्धारण करेगा और निर्धारित लक्ष्य की प्राप्ति पर पुरस्कार और असफलता पर दंड देगा। इसके अनुसार क्या है कि प्रबंधन हर दिन के काम का निर्धारण करेगा, जो भी मजदूर कार्य कर रहा है उसके क्या होगा, कार्य का हर दिन के काम का निर्धारण करेगा और निर्धारित लक्ष्य की प्राप्ति पर अगर वो लक्ष्य प्राप्त कर लेता है तो पुरस्कार और असफल रहने पर दंड देगा। नेक्स्ट हम बात करें अन्य तकनीकों की। ये तो सब हमने देख ली मैन मैन तकनीकें वैज्ञानिक प्रबंध की। इसके अलावा अन्य तकनीकें भी हैं। कौन कौन सी हैं? आधुनिक लागत यंत्र, एक पंथ निर्देश तंत्र, तीसरा है मजदूरों के लिए निर्देश कार्ड इत्यादि अन्य तकनीकें हैं। नेक्स्ट टॉपिक है वैज्ञानिक प्रबंध विचारधारा का मूल्यांकन। अब देखते हैं कि जो वैज्ञानिक ये वैज्ञानिक प्रबंध की विचारधारा है तो इसकी आलोचना भी हुई, तो वो अब देख लेते हैं हम इसकी आलोचना। टेलर की जो विचारधारा है अनेक प्रकार से वैसे तो लाभप्रद सिद्ध हुई है, क्योंकि इसका उद्देश्य जो है उत्पादन की नई व सुधरी हुई विधियां लागू करना है, तो उत्पादन क्रियाओं में बर्बादी और अकुशलता को भी दूर करना है। लेकिन इसके बावजूद भी इस विचारधारा की निम्न आलोचनाएं हैं। कौन-कौन सी आलोचनाएं हैं? तो सबसे पहले हम बात करें संगठन के एक अधूरे सिद्धांत के रूप में। ये क्या है कि संगठन के एक अधूरे सिद्धांत के रूप में है। कैसे? जो कारखाना स्तर है, जो कि निचला स्तर होता है, कारखाना स्तर के कामकाज पर तो ये ध्यान केंद्रण करता है और उच्च स्तर की सांगठनिक प्रक्रियाओं की उपेक्षा के कारण इसकी जो आलोचना है संगठन के एक अधूरे सिद्धांत के रूप में की गई है कि जो संगठन का एक अधूरा सिद्धांत है। क्यों? क्योंकि ये कारखाना स्तर पर जो कामकाज होता है उस पर तो ध्यान केंद्रण कर रहा है, लेकिन जो उच्च स्तर की सांगठनिक प्रक्रियाएं होती हैं उनकी ये उपेक्षा कर रहा है। तो इस कारण से क्या है कि ये संगठन के एक अधूरे सिद्धांत के रूप में है। दूसरा बात करें हम संगठन के एक यांत्रिक सिद्धांत के रूप में, तो कैसे? संगठन के मानवीय पहलू की अनदेखी के कारण, जो संगठन है उसके जो मानवीय पहलू हैं उनकी अनदेखी के कारण इसकी आलोचना संगठन के एक यांत्रिक सिद्धांत के रूप में भी की जाती है। दूसरे शब्दों में कहें, इसने सांगठनिक सांगठनिक कुशलता की व्याख्या केवल यांत्रिक अर्थों में की।
यह मजदूर को क्या करता है, एक यंत्र मानता है और उसे उतना ही कुशल बनाना चाहता है जितना कि एक यंत्र है। तो स्पष्ट क्या कहते हैं, मजदूरों ने इसका विरोध किया। थर्ड नंबर पे है मानवीय प्रेरणा को कम आंकना। जी, ये मानवीय प्रेरणा को कम आंकने और अति सरल बनाने के कारण भी इसकी आलोचना की जाती है। और मानवीय प्रेरणा की व्याख्या यह आर्थिक कारकों यानी कि भौतिक जो पुरस्कार होते हैं के अर्थ में ही करता है और प्रेरणा के सामाजिक और मनोवैज्ञानिक पहलुओं को उपेक्षित कर देता है। इसे प्रेरणा का एकलवादी सिद्धांत कहा जाता है। इसे क्या कहते हैं, प्रेरणा का एकलवादी सिद्धांत भी कहा जाता है। फोर्थ नंबर पे है शारीरिक व मानसिक बोझ। कैसे? वैज्ञानिक प्रबंध में क्या होता है, उनके कार्य की गतिविधि में वृद्धि कराकर अधिकतम उत्पादन को प्राप्त कराने का प्रयास किया जाता है। इसके अंदर क्या होता है कि वैज्ञानिक प्रबंध में क्या होता है कि कार्य की गति में वृद्धि कराकर अधिकतम उत्पादन को प्राप्त करने का प्रयास किया जाता है, जिससे उन पर शारीरिक व मानसिक बोझ पड़ता है। किस पर? मजदूरों पर। ये क्या करते हैं कि वैज्ञानिक प्रबंध में क्या होता है कि जो मजदूर हैं उनकी कार्य की गति में वृद्धि कराकर अधिकतम उत्पादन को प्राप्त कराने का प्रयास किया जाता है, जिससे क्या होता है उन पर शारीरिक व मानसिक बोझ पड़ता है। मजदूरों के उत्पादन से जुड़े व्यवहार अर्थात शारीरिक कारक से ही सरोकार रखने के कारण मार्च साइमन ने इसकी कल्पना शारीरिक प्रबंधन विचारधारा के रूप में की है। मार्च जो साइमन है उन्होंने इसकी कल्पना किस रूप में की है? शारीरिक प्रबंधन विचारधारा के रूप में। नेक्स्ट है ट्रेड यूनियन अनावश्यक। इसका सबसे ज़्यादा जो विरोध है वो मजदूर नेताओं यानी कि जो ट्रेड यूनियन होते हैं उन्होंने किया। टेलर के सिद्धांत बौद्धिक क्रांति के अमल से मजदूरों और मालिकों के बीच से सभी अंतर्विरोध खत्म हो जाते हैं और उनके बीच क्या होता है, एक प्रभावी सहकार स्थापित होता है। इस प्रकार ट्रेड यूनियन अनावश्यक हो जाते हैं। तो इसलिए क्या हुआ कि इसका सबसे ज़्यादा जो विरोध है वो किसने किया? ट्रेड यूनियन ने किया। तो इस आधार पर इसकी आलोचना की गई वैज्ञानिक प्रबंध विचारधारा की। और इसके साथ ही क्या हमारा जो वैज्ञानिक प्रबंध विचारधारा का टॉपिक है कंप्लीट हो गया है। इस video में इतना ही। नेक्स्ट video में हम प्रशासकीय प्रबंध विचारधारा का अध्ययन करेंगे। अगर video अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।